विकास का गुस्सा देखकर सभी रिपोर्टर्स पीछे खिसकने लगे, लेकिन विकास ने फिर से उन्हें घूरकर भारी आवाज में कहा, और हाँ, मैं सिर्फ मूर्ति से प्यार करता हूँ और कुछ ही दिनों में हम दोनों शादी कर लेंगे। इसके आगे आपके पास कोई और सवाल नहीं रहना चाहिए। कहकर विकास ने आंखों पर गागल्स लगाए और वहां से चला गया। शाम को माही को सुलाने के बाद मूर्ति खिड़की को बार बार देख रही थी और विकास का इंतजार कर रही थी। तभी विकास की गाड़ी की आवाज़ सुनकर उसके बेचैन मन को थोड़ी तसल्ली हुई और वह चुपचाप आंखें मीचकर माही को पास में ही उसके लेट गई। विकास मेंशन जाने से पहले मूर्ति के पास आया और उसे गहरी नींद में देखकर माही को किस करके वहीं बैठ गया और मूर्ति को एक टक निहारते हुए बोला कि सॉरी मूर्ति, मैंने आपके बारे में कितना गलत सोच लिया था और खुद को बर्बाद करके चिंकी को अपने नज़दीक आने का मौका दे दिया, पर अब मैं आपको किसी भी हाल में खुद से दूर नहीं जाने दूंगा। बहुत मन था आपसे ढेरों बातें करने का, पर शायद आपकी माही की बदमाशियों ने आपको थका दिया होगा। कोई नहीं, अब तो आप हमेशा मेरे पास ही रहोगी, कभी भी बातें कर लेंगे। कहकर विकास जो मूर्ति के गाल पर किस करके जैसे ही जाने लगा तो मूर्ति ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसने पहले अपने हाथ को देखा, फिर मूर्ति को देखकर पूछा, आप सोई नहीं हैं अभी तक? मूर्ति ने बैठते हुए कहा, अगर सो जाती तो आपकी मीठी मीठी बातें कैसे सुन पाती डॉक्टर साहब। विकास की बात विकास ने उसकी बात सुनकर मूर्ति की नाक छूकर कहा, आप भी माही की तरह साथ रहकर जो बड़ी शैतान हो गई हैं। आपकी आंखों में न जाने कौन सा अनकहा दर्द हमें नजर आता है मूर्ति, जिसे आप चाहकर भी नहीं कह पा रही हैं। बताइए ना मूर्ति, आज मुझे वो सब कुछ जानना है जो आपको हमेशा मेरे नज़दीक आते ही बेचैन कर देता है। मूर्ति कहने लगी, डॉक्टर बाबू, मुझे भी आपसे को बहुत कुछ बताना है। मूर्ति ने उसकी आंखों में देखकर कहा, डॉक्टर बाबू, आज सिर्फ आपको ही सुनना है। मुझे जो भी आपके दिल में मेरे करीब आने से रोकता है, मैं उसे आज बाहर निकाल दूंगी और फिर हम जिंदगी की एक नई शुरुआत करेंगे। मूर्ति ने अपने आंखों में बहते हुए आंसुओं को पूछा और कहने लगी, डॉक्टर बाबू, हमारे बंजारे समाज में एक प्रथा है कि जिसमें बेटी की शादी के करके जो रुपए लिए जाते हैं, शादी का सारा खर्चा भी वही उठाते हैं, फिर चाहे वह आदमी कितनी भी ज़्यादा उम्र का क्यों ना हो। ऐसे ही मेरे माँ और बापू ने एक अधेड़ उम्र के साथ मेरा विवाह कर दिया और उससे खूब सारे रुपए भी ले लिए। वह आदमी था तो हमारे ही समाज का, लेकिन गुंडों का सरदार था। न जाने उसने मुझे कब देखा और बापू को रुपयों का लालच देकर हमसे हमारी ही ज़िंदगी के सारे हक छीन लिए। डॉक्टर बाबू, शादी के बाद जब हम उसके ठिकाने पर गए तो वहाँ पर और भी बहुत सारे गुंडे थे जो मुझे ही घूर रहे थे। उनमें से एक ने कहा, दादा, आप सच में हमारे लिए बेहतरीन नगीने लाते हो, जिसे पाकर हमारा जी खुश हो जाता है। उसकी बात सुनकर मैं उस सरदार को सवालिया नज़रों से देखने लगी। तभी उसने एक गंदी सी हंसी हंसकर कहा, ऐसे क्या देख रही हो? आज रात तू मेरी रहेगी, उसके बाद तुझे इन सबको खुश करना होगा, क्योंकि यह सब मुझे अपने काम से खुश रखते हैं। यह सब सुनते ही मैं ठगी सी रह गई। मेरे हाथ पैर कांपने लगे, पूरा शरीर एकदम बेजान सा हो गया। आंखों से आंसू तो निकल रहे थे, लेकिन उनका दर्द समझने वाला वहाँ कोई नहीं था। सब अपनी क्रूर हंसी हंसकर मेरे चारों तरफ घेरा बनाए बनाकर खड़े थे। मैं सुन्न सी वहीं बैठ गई। तब दो आदमियों ने मुझे घसीटकर कमरे में बंद कर दिया। उस बीहड़ जंगल में मेरी चीख पुकार सुनने वाला कोई नहीं था। उस रात सब लोग जश्न में शराब पीकर बहुत मस्त थे। मैं किसी तरह उस कमरे की खिड़की से भाग निकली, लेकिन वह जंगल इतना भयानक था कि मुझे कुछ समझ नहीं आया था कि मैं कहाँ जाऊँ। और उस जंगल ही जंगल में मैं भागते भागते बहुत थक गई और एक टूटी सी झोपड़ी के पास पहुंचकर वहीं गिरकर बेहोश हो गई। सुबह जब होश आया तो खुद को एक बूढ़ी काकी की झोपड़ी में पाया। वह बूढ़ी काकी जो उसके चेहरे पर काफ़ी झुर्रियाँ थीं, मुझसे कहने लगी, बेटी, इतने भयानक जंगल में तुम अकेली क्या कर रही हो? मैंने उस बूढ़ी काकी को अपनी सारी आप बीती बता दी। तभी कुछ गुंडे मुझे ढूंढते हुए वहाँ आ गए और उस बूढ़ी काकी ने मुझे अपनी खाट के नीचे छुपा लिया और चादर बिछाकर बैठ गई। तभी वो गुंडे कहने लगे, ए बुढ़िया, यहाँ एक लड़की आई थी क्या? हमारे वह हमारे जो सरदार की नई दुल्हन थी।
एक आदमी ने चारों तरफ नजर दौड़ाकर पूछा कि के लड़की आई थी? तो उस बूढ़ी काकी ने अपना कान नजदीक लाकर तेज आवाज में कहा, अरे लगता है इसे सुनता या दिखता नहीं है। उनमें से एक गुंडा बोला, तो यह क्या बताएगी? और उन्होंने अपना सिर पीट लिया और वो लोग वहां से चले गए। मैंने उस बूढ़ी काकी में उस दिन साक्षात भगवान के दर्शन किए, क्योंकि उसके सिवा मेरी मदद के लिए कोई नहीं आया था। उस काकी ने मुझे हमेशा के लिए अपने पास रख लिया, लेकिन मुझे मर्दों के कपड़े पहनाकर और मुंह बांधकर रहना पड़ा, वरना वो गुंडे कभी भी मुझे पकड़ सकते थे। और इसी तरह मैं जंगल में लकड़ियां काट कर बेचने लगी। जो भी पैसे मिलते उनसे हम दोनों का खाने का सामान आ जाता। लेकिन एक दिन मैं लकड़ियां काट रही थी, तभी किसी के चीखने की आवाज़ मैंने सुनी। मैं दौड़कर उस दिशा में गई। एक पेड़ के पीछे खड़े होकर देखा तो वही गुंडे अंजलि को पकड़कर जबरदस्ती करने की कोशिश कर रहे थे। मैंने अपनी कुल्हाड़ी दिखाकर अंजलि को तो वहां से भगा दिया, लेकिन मेरा पैर जड़ में अटक गया, जिससे मैं वहीं गिर गई और मेरा बुरखा भी उतर गया। ओ तो वे गुंडे कहने लगे, तू बंजारन हमारे काम में दखल देगी, पूरा जंगल छान मारा तुझे ढूंढने के लिए, अब तो हमारे हाथों से नहीं बच पाएगी। कहकर उन्होंने मुझे गोद में उठाया और वहीं लेकर गए जहां से मैं भागकर किसी तरह निकल चुकी थी। कहते हुए मूर्ति तेज तेज रोते हुए सुबकने लगी। तो विकास कहने लगा, शांत हो जाओ मूर्ति और मुझे पूरी बात बताओ, उसके बाद क्या हुआ? विकास ने मूर्ति के आंसू पूछे और मूर्ति आगे बताने लगी, डांक्टर बाबू, पहले तो उन लोगों ने हमें मार मार कर अधमरा कर दिया, फिर सबने हमारे साथ कहते कहते मूर्ति फूट फूट कर रोने लगी। उसकी हालत देखकर विकास ने उसे अपने सीने से लगाकर कहा, क्या उन लोगों को तुम पहचान सकती हो? मूर्ति ने कहा, हाँ, पर एक रात उस अधेड़ दरिंदे को अकेला सोया देखकर मैंने कुल्हाड़ी से उसका गला रेत कर उसे मार दिया और वहां से भाग निकली, लेकिन सड़क पर भागते हुए एक ट्रक से टकरा गई, जिसके बाद हमने खुद को अस्पताल में आपके सामने पाया। बहुत बार आपको हमारे अतीत का सच हमने बताने की कोशिश की, लेकिन हमारी हिम्मत नहीं हुई। अब आप ही बताइए डॉक्टर बाबू, क्या हम आपके लायक हैं? विकास ने उसके चेहरे को हाथों में थाम कर कहा, मूर्ति, कैसी बातें कर रही हो आप? क्या आपने मेरे प्यार को इतना कमजोर समझा है कि मजबूरी और बेबसी को भी मैं समझ नहीं पाऊं? मेरा प्यार किसी जिस्म की भूख का मोहताज नहीं है मूर्ति। आज तक ना जाने कितनी लड़कियां मेरे करीब आने की कोशिश करती थी, पर मैंने आपकी झील सी आंखों की सच्चाई से प्यार किया है। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता आपके अतीत से। आपको हमेशा ऐसे ही सीने से लगाए जिंदगी भर बस प्यार करना चाहता हूँ। एक बार के लिए खुद को भी आपके आगोश में समा देना चाहता हूँ मूर्ति। उनकी बात सुनकर मूर्ति आ जो विकास के सीने से लगकर फिर से रोने लगी और मूर्ति कहने लगी, डॉक्टर बाबू हम भी आपसे बेहद प्यार करते हैं। डॉक्टर बाबू बस इन्हीं उलझनों में हमें रोक कर रखा था, वरना हम तो कब का आपको पूरी तरह सौंपना यानी समर्पित करना चाहते थे। तो फिर ठीक है, कल हम कोर्ट मैरिज कर लेंगे, विकास ने कहा। मैं आज ही मेरे तीनों दोस्तों को फ़ोन कर देता हूँ, लेकिन आप फिर से मुझे छोड़कर। विकास आगे कुछ कहता उससे पहले ही मूर्ति ने उसके मुंह पर अपना हाथ रख दिया और कहने लगी, इस बार हमारी आंखों में देखकर विश्वास कर लीजिए डॉक्टर बाबू, आपको छोड़ने का सोच भी नहीं सकते हम। और मूर्ति ने तिरछी नज़रों से जो झुका ली अपनी, उसकी आंखों की गहराई को देखकर डॉक्टर कहने लगा, इनमें डूब जाने को मन करता है। और कहकर वे दोनों मुस्कुरा दिए। पर डॉक्टर बाबू अभी आप अपने दोस्तों से बात कर लीजिए, मूर्ति ने कहा। तो विकास कहने लगा, कर लूँगा यार, लेकिन पहले हमें मुंह मुंह तो मीठा कर लेने दीजिए। हमारे मन को जो मोहने वाली मूर्ति जो विकास ने उसके नज़दीक आकर कहा। तो मूर्ति कहने लगी, रुकिए मैं बनवारी को बोलकर मिठाई मंगवा लेती हूँ। मूर्ति ने उससे कहा और विकास ने उसके हाथ को पकड़कर उसको जो अपने गले से लगा लिया। और तभी फ़ोन की घंटी बजी। स्क्रीन पर सनी का कॉल देखकर विकास ने सर पकड़कर कहा, इन कमीनों ने कसम खा रखी है मेरे रोमांस में दखल देने की। उसकी बात सुनकर मूर्ति की हंसी छूट गई। उसे हंसता देखकर विकास उसके जो पास आया और कहने लगा। कुछ पलों तक दोनों एक दूसरों के एहसासों में डूबने लगे और फिर बस एक बार में ही जो कहने लगा विकास कि बस मूर्ति तुम मुझे छोड़कर कभी कहीं नहीं जाना। मूर्ति ने कहा, विकास डॉक्टर बाबू मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। अब तो दोनों बहुत खुश थे। विकास कहने लगा कि ठीक है, मुझे अभी सोना है और वह भी बेड पर, तो अब जाइए। जो मूर्ति कहने लगी, मुझे नींद आ रही है डॉक्टर बाबू। और मूर्ति हंसते हुए विकास को बेडरूम से बाहर करके उसने दरवाज़ा बंद कर लिया। विकास कहने लगा, मुझे कल का बहुत सुबह का बेसब्री से इंतजार रहेगा। विकास ने अपने ब्लेजर को कंधे पर डालकर अपने मेंशन की ओर जाते हुए मूर्ति से खिड़की की ओट में छुपकर जो उसे निहार रही थी। सच में डॉक्टर बाबू आप जैसा कोई नहीं हो सकता, मूर्ति मन ही मन सोचने लगी। मुझे एक डर था कहीं मेरा अतीत जानकर आप मुझसे नफरत ना कर बैठें, कहीं आपको मैं हमेशा के लिए ना खो दूं, पर आपका प्रेम देखकर मुझे यकीन हो गया है आपका मेरे प्रति प्रेम इतना कमज़ोर नहीं है जिसे मेरे अतीत की दीवार हिला सके।
बहुत तरसी हूँ बाबू आपके लिए, अब कभी आपको खुद से दूर नहीं जाने दूंगा। आज मेरी आंखों में जो नींद की जगह हमारे भविष्य के सुनहरे सपने हो जगमगा रहे हैं डॉक्टर बाबू। और कहकर मूर्ति बाहर लॉन में आकर जो चांद को देखने लगी। उधर विकास शॉवर लेकर लोअर टी शर्ट पहनकर मूर्ति के घर को देखने लगा। जैसे ही वह खड़ा हुआ उसकी नज़र सीधे लॉन में मूर्ति पर पड़ी। वह मूर्ति को देखने लगा और उसने आवाज़ देकर मूर्ति को पुकारते हुए कहा कि क्या कर रही हो मैडम? उसकी बात सुनकर मूर्ति जो रात की ठंडी हवा में विकास को अपने नज़दीक महसूस करने में डूबी हुई थी, आंखें खोलकर ऊपर देखा तो विकास को देखकर एकदम हड़बड़ा गई। बोली, नहीं डॉक्टर बाबू, हम तो ठंडी हवा जो खा रहे हैं। कहकर उसने अपने सर पर थपकी मारकर अंदर चली गई। उसकी इतनी प्यारी सी हरकत पर विकास खुद को हंसने से नहीं रोक पाया। विकास कहने लगा, मन में सोचने लगा, जानता हूँ मूर्ति आप भी मुझसे मुझसे ज़्यादा प्यार करती हो, मेरे लिए तरस रही हो, आपकी खूबसूरत बड़ी बड़ी आंखों में साफ दिखाई देता है। और उसने तुरंत सन्नी, राजू और सुरेश को अपने ग्रुप में वीडियो कॉल किया और कहा उसके दोस्तों ने, अरे यार आज चांद कहाँ से निकला है भाई, डॉक्टर साहब खुद चलकर हमसे बात कर रहे हैं और चेहरे की रौनक देखकर लग रहा है कि हमें अच्छी खबर सुनाने वाले हैं। सुरेश मुस्कुराते हुए कहने लगा। तो सुरेश ने, सन्नी ने कहा, कहीं चिंकी से शादी तो फिक्स नहीं कर ली? चिंकी से? तो विकास कहने लगा, चिंकी नहीं, मूर्ति से शादी कर रहा हूँ, कल तुम सब कोर्ट में पहुँच जाना। और हाँ सन्नी, अंजलि भाभी और रवि भैया को भी लेकर आना। विकास ने की बात सुनकर सबके सब हैरानी से पूछने लगा, अचानक मूर्ति कहाँ से आ गई? हर जगह तो तेरे और चिंकी के रिलेशन की बातें हो रही हैं, उनकी चर्चा हो रही है। विकास बोला, हाँ इसलिए ही मूर्ति के साथ कोर्ट मैरिज करने जा रहा हूँ कल को, और तुम सब बेतुके सवाल पूछकर मेरे अच्छे खासे मूड को खराब मत करो। विकास ने कहा अपने दोस्तों से और फिर उसने फ़ोन काट दिया। अगली सुबह सूर्य की किरण जैसे ही विकास के चेहरे पर पड़ी, एकदम से उसने आंखें खोली और घड़ी की तरफ देखा जिसमें सात बज रहे थे। वह जल्दी से उठा और बालकनी में खड़ा होकर अंगड़ाई लेते हुए सूर्य को नमस्कार करके एक नज़र नीचे लॉन में देखने लगा, पर उसके रौनक भरे चेहरे पर उदासी आ गई क्योंकि मूर्ति कहीं नजर नहीं आ रही थी। रोज इस समय मूर्ति तुलसी को सींचा करती थी और माही उसके पास खेलती रहती थी। उसने दुलारी को आवाज़ लगाई तो उसने पूछा कि मूर्ति मैडम सुबह सुबह कहाँ चली गई हैं? तो दुलारी कहने लगी, अरे साहब जो मूर्ति मैडम तो आज उठी ही नहीं है। दुलारी ने मुंह बनाकर कहा। तो विकास कहने लगा, ठीक है तुम काम करो, मैं आकर देखता हूँ। विकास ने परेशान होकर वॉशरूम में फ्रेश होने चला गया और थोड़ी देर बाद तैयार होकर सीधा मूर्ति के कमरे की खिड़की में देखा, जहाँ मूर्ति और माही के पास बैठी खेल रही थी और मूर्ति गहरी नींद में सोई हुई थी। यह देखकर विकास मुस्कुराते हुए मनी मन सोचने लगा, लगता है रात को लेट तक मेरे ख्यालों में खोई रही, तभी तो इतनी देर तक सो रही है। मूर्ति जब तक नींद पूरी करे मैं अस्पताल के इमरजेंसी केस देख लेता हूँ और मूर्ति के लिए शादी का जोड़ा भी खरीदना है, पर अंजलि भाभी आ जाती तो ज़्यादा ठीक रहता। विकास अपने मन में ही अपने आप से बातें कर रहा था। ठीक है, मैं रवि भैया को फ़ोन कर देता हूँ, पता नहीं सन्नी ने कहा भी होगा या नहीं। तभी विकास ने रवि का फ़ोन पर कॉल किया। अंजलि ने फ़ोन रिसीव करते हुए कहा, हाँ विकास भैया, हम सब आपके शहर पहुँचने ही वाले हैं। जब से सन्नी ने बताया है मैं तो इतनी एक्साइटेड हूँ कि बता नहीं सकती, जिसकी वजह से मैं हूँ, जिसकी ज़िंदगी इतने अहम दिन में को मैं उसको कैसे खो सकती हूँ। तो विकास कहने लगा, सच भाभी, आज मेरे और मूर्ति के लिए बहुत बड़ा दिन है, बरसों का सपना पूरे होने वाला है। मैं आपको एयरपोर्ट से पिकअप कर लूँगा, हम शॉपिंग के लिए चलेंगे, मूर्ति के लिए शादी का जोड़ा भी खरीदना है। आज मेरी माँ होती तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, और रिश्तेदार तो वैसे भी मुझे जो मुझसे जल भुन रहे हैं, इसलिए ऐसे लोगों से मैं कोई वास्ता भी नहीं रखना चाहता। विकास की आंखों से खुशी झलक रही थी। तब वह अपने दोस्तों से कहने लगा कहने लगा, अबे ओ कमीने, उसका दोस्त कहने लगे, इमोशनल मत हो यार, आज तेरे लिए खुशी का दिन है जिसका हमने बड़ी बेसब्री से इंतजार किया है। सनी ने अंजलि के हाथ से फोन छीनकर विकास को कहने लगा। विकास बोला, ठीक है, मैं तुम लोगों के पास पहुंचता हूं। कहकर विकास ने फोन रख दिया और अपनी गाड़ी में राजू, सुरेश और सन्नी को अपने मेंशन में भेजकर विकास खुद अंजलि और रवि के साथ अपने और मूर्ति के लिए शॉपिंग करने चला गया, जहां उसने मूर्ति के लिए एक डिजाइनर लहंगा और खूबसूरत बेशकीमती असली नगीनों से जड़ित ओढ़नी खरीदी, साथ में सुहाग का सारा सामान जो कि अंजलि ने बताया। आज विकास के चेहरे की खुशी और रौनक देखकर हर कोई अंदाजा लगा सकता था कि मूर्ति उसके लिए कितने मायने रखती है। तभी रवि विकास को थोड़ा साइड में लाकर मुस्कुराते हुए बोला, डॉक्टर साहब, आपकी शादी की शॉपिंग लगभग पूरी हो चुकी है, इसलिए आप सुहाग रात के लिए भी मूर्ति के लिए कोई तोहफा खरीद ही लो। रवि की बात सुनकर विकास का चेहरा शर्म से लाल हो गया, क्योंकि रवि को वह अपने बड़े भाई जैसा ही मानता था, इसलिए ऐसी बातें उसके सामने करने से उसे थोड़ी झिझक हो रही थी। विकास को शांत देखकर रवि ने अंजलि से कहा, मैडम अपने शर्मीले देवर को अधूरी शॉपिंग ही करवाओगी क्या? तो अंजलि कहने लगी, नहीं रवि जी, मेरे हिसाब से लगभग सब कुछ खरीद लिया है। अंजलि ने सामान की तरफ एक नज़र डालकर मुस्कुराते हुए कहा। तो रवि आगे कुछ बोलता विकास ने फोन कान पर लगाते हुए कहा, हाँ तो भैया आप लोग मेरी गाड़ी में मेंशन चलिए। अंजलि भाभी, मुझे बहुत इमरजेंसी केस के लिए अस्पताल जाना होगा, इसलिए आप सब मूर्ति के साथ कोर्ट में ही मुझे मिल जाना। तो वह कहने लगी अंजलि, अरे आकाश भैया आज तो छुट्टी कर लेते अस्पताल से। तो विकास कहने लगा, नहीं भाभी, मैंने हमेशा ही अपने फ़र्ज और कर्तव्य को ज़्यादा महत्व दिया है, क्योंकि भगवान के बाद लोग एक डॉक्टर से ही ज़्यादा उम्मीद रखते हैं। आज कैसे उन्हें निराश कर सकता हूँ जब मेरे और मूर्ति के लिए ज़िंदगी का सबसे खास दिन है। तब अंजलि कहने लगी, सही कहा विकास भैया, आज के दिन तो हर बेबस इंसान के चेहरे पर खुशी लाकर दुआ लेनी चाहिए, क्योंकि पैसे से कहीं ज़्यादा कीमती किसी बेबस और लाचार के दिल से निकली दुआएं होती हैं। तभी विकास के सिर पर रवि ने उसके सिर पर हाथ रखा और कहा, ठीक है। रवि और अंजलि दोनों विकास के मेंशन में चले गए और वह दूसरी गाड़ी मंगवा कर अस्पताल चला गया। मेंशन में पहुंचते ही अंजलि को देखकर मूर्ति की आंखें छलक आईं और वह झट से उसके गले लग गई। तभी अंजलि कहने लगी, कहाँ चली गई थी मूर्ति तुम? विकास की हालत कितनी खराब हो गई थी। तो मूर्ति ने अंजलि को अपने साथ हुए अब तक के सारे दुख दर्द बयान किए, जिसके अंजलि की आंखें भर आईं। उसने रोते हुए मूर्ति को गले लगाकर कहा, कितना कुछ सहन किया है तुमने मूर्ति, और आज भी किसी मासूम के लिए अपने प्यार की कुर्बानी देने जा रही थी। बहुत मासूम हो मूर्ति तुम, शायद यही खास बात तुम्हें सबसे अलग बनाती है और विकास के दिल में इतने सालों बाद भी अपनी एक अलग जगह बना रखी है तुमने। थोड़ी देर बाद अंजलि मूर्ति को शादी के लिए तैयार करने लगी। रवि और माही को खिलाने में व्यस्त था और बाकी सब आते ही शादी की तैयारियों में जुट गए। मात्र एक घंटे में पूरे मेंशन में मूर्ति के घर की पूरी सजावट कर दी गई। नौकरों के साथ मेंशन का हर शख्स कुछ ना कुछ शादी के काम में बिजी था। बेशक दोनों की शादी कोर्ट मैरिज होनी थी, लेकिन सबने पूरा प्लान कर रखा था कि शाम को सबकी तरफ से विकास और मूर्ति को तोहफे के तौर पर शादी की रिसेप्शन पार्टी दी जाए। जिस तरह से उन्होंने डेकोरेशन और बाकी का इंतजाम किए थे। शाम को चार बजे विकास बड़ी बेसब्र निगाहों से सबके साथ मूर्ति के आने का वेट कर रहा था। उसकी नज़रें कभी घड़ी पर कभी बाहर देख रही थी, पर बार बार फोन करके भी अपने दोस्तों के सामने अपनी बेताबी जाहिर नहीं करना चाहता था। कुछ ही देर में तीनों दोस्त भी उसके पास पहुंच गए। उन्हें देखकर विकास की बेचैनी और चिंता ज़्यादा बढ़ गई। वह दौड़ता हुआ उनके पास आकर बोला, यारों इतनी देर क्यों कर दी आने में? अंजलि भाभी, रवि भैया और मूर्ति कहाँ है? उसकी नज़रें अभी भी रास्ते पर टिकी हुई थी। उसके दोस्त बोले, यकीन नहीं होता डॉक्टर साहब, जहाँ आपने इतने साल इंतजार कर लिया, वहाँ आज बेताब होकर समय से पहले ही काम निपटा कर आ गए। राजू ने उसके कंधे पर हाथ मारते हुए कहा। उसकी बात सुनकर विकास ने घड़ी की तरफ देखा और थोड़ा सा झेपते हुए उनसे नजरें चुरा कर बोला, नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, मेरा काम जल्दी निपट गया था इसलिए चला आया। जबकि असल बात तो ये थी कि विकास ने आज सुबह से ही मूर्ति की आवाज़ भी नहीं सुनी थी। आते समय भी वह सो रही थी। ऊपर से शादी की एक्साइटमेंट उसके दिल को बहुत बेचैन कर रही थी, इसलिए उसने थोड़े ज़्यादा इमरजेंसी केस ही अटेंड किए थे। तभी उसका दोस्त बोला, यार क्या बात है, आज तो हमारे यार के चेहरे पर दूल्हे जैसा शर्माना भी नजर आ रहा है। सन्नी और सुरेश उसे चिढ़ाते हुए कह रहे थे। तभी गाड़ी का हॉर्न सुनकर सबने सामने देखा, जहाँ लाल सुर्ख जोड़े में बेहद ही खूबसूरत मूर्ति गाड़ी से उतर रही थी, जिसे देखकर विकास ने नजरें कुछ पल के लिए बस उस पर जम गईं। उसे देख मानो एक पल के लिए वक्त वहीं ठहर गया हो। अंजलि की गोद में माही को लिए मुस्कुराती हुई मूर्ति के कान में बुदबुदाई कहने लगी, अंजलि मूर्ति, आज तो डॉक्टर साहब खुद को घायल होने वाले हैं, अपनी होने वाली दुल्हन को देखकर। इनका इलाज कौन करेगा मूर्ति? और अंजलि की बात सुनकर एक नज़र मूर्ति ने धीमे धीमे कदमों से आगे बढ़ाते हुए विकास को देखा, जिसने आज बेहद खूबसूरत रॉयल सूट पहन रखा था और उसे एक अलग ही लुक दे रहा था। उसके चेहरे पर एक अलग ही रौनक और चमक मूर्ति उससे नजरें नहीं हटाने दे रही थी। मूर्ति की नजरें पड़ते ही वह है जो उसके नर्वस चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आ गई। उसके नज़दीक आते ही मूर्ति ने मुस्कुराते हुए इशारों में पूछा, डॉक्टर बाबू कैसी लग रही हूँ? उसका इशारा समझकर विकास ने चेहरे पर दिलकश मुस्कान फैलाई और सबके सामने उसके चेहरे को जो माथा चूमते हुए बोला, आज ऐसा लग रहा है मानो मैं जिसे सपने में देखा करता था वही हकीकत मेरे सामने चलकर आ रही है। आप एक सपना ही तो थी मेरे लिए मूर्ति, जिसे आज पूरा होते हुए मेरी आंखों की नमी नहीं सूख रही है। तभी सनी ने कहा, मूर्ति ऐसा लग रहा है जैसे दुल्हन का दिल इस कमीने में ट्रांसफर हो गया। देखो कभी शर्माता है, कभी इमोशनल हो जाता है। तो मूर्ति कहने लगी, ऐसा नहीं है सनी जी, मेरे डॉक्टर बाबू सबसे अलग हैं। मैं बहुत इंतज़ार करवाया है मैंने इन्हें, लेकिन अब चलिए डॉक्टर बाबू आपको और इंतज़ार नहीं करवा सकती, वरना भगवान मुझे कभी माफ़ नहीं करेंगे। मूर्ति ने विकास का हाथ थामकर उसकी भी आंखों में नमी आ गई और कह चलने लगी। दोनों एक दूसरे का हाथ थामे कोर्ट रूम की तरफ बढ़ गए। उनके पीछे सभी दोस्त चल दिए। कुछ नॉर्मल फॉर्मेलिटीज़ के बाद दोनों ने हस्ताक्षर कर दिए। फिर अंजलि और रवि ने गवाह के रूप में हस्ताक्षर किए। उसके बाद मूर्ति और विकास ने एक दूसरे को वरमाला पहनाई। उसके बाद विकास ने उसकी मांग में सिंदूर भरा। अब आप दोनों वकील कहने लगे कि ये दोनों कानूनी रूप से पति पत्नी के बंधन में बंध चुके हैं और दोनों की खुशी का ठिकाना नहीं था। सभी दोस्तों ने विकास को गले लगा लिया। थोड़ी देर बाद सभी मेंशन आने के लिए रवाना हो गए। अब विकास और मूर्ति एक ही गाड़ी में आ रहे थे, बाकी सब दो गाड़ियां पीछे चल रही थी। फाइनली मूर्ति अब विकास की पत्नी बन चुकी थी, सो वह बहुत खुश था। वह कहने लगा, मैं बता नहीं सकता कि मूर्ति आज मुझे कितनी खुशी हो रही है। गाड़ी चलाते हुए उसने मूर्ति का हाथ पकड़कर कहा। तो मूर्ति कहने लगी, हाँ डॉक्टर बाबू, मुझे भी यह सब सपना सा ही लग रहा है। कभी नहीं सोचा था मैंने कि मुझे आप जैसे जीवन साथी इस जन्म में मिल पाएगा। मूर्ति ने उसके कंधे पर सिर टिकाकर कहा। तो थोड़ी देर बाद वह जैसे ही अपने मेंशन पहुंचा, वहां की चकाचौंध देखकर उसकी आँख अपनी आंखों पर उसे यकीन नहीं हो रहा था। एक तरफ उसकी दुनिया बहुत सुंदर सजी हुई उसी का इंतजार कर रही थी, दूसरी तरफ रिपोर्टर उसकी गाड़ी को देखते ही उसे घेरने लगे, लेकिन चौकीदारों ने उन्हें किसी तरह हटाकर गाड़ी को मेंशन के अंदर प्रवेश करवाया। मूर्ति, आपने यह सब? विकास ने खुश होते हुए पूछा, आपने किया है? तो मूर्ति कहने लगी, नहीं डॉक्टर बाबू, यह सब आपके दोस्तों ने हमारे घर और आपके बंगले को इतना खूबसूरत सजाया है। तब मूर्ति से कहने लगा, अच्छा। उसकी बात सुनकर तो विकास के होठों पर जो हंसी आ गई और वह कहने लगा, ये क्या है मूर्ति, तुम्हारा घर और हमारा बंगला। मूर्ति, अब ये घर और पूरा मेंशन सिर्फ तुम्हारा है, मेरा तो कुछ भी नहीं है। बस मेरी तो तुम मेरी पत्नी होने के नाते तुम्हारा सब पर हक है और मेरी तो सिर्फ तुम हो। और मूर्ति कहने लगी, डॉक्टर बाबू, मुझे सिर्फ आपके अलावा किसी और का हक नहीं चाहिए और कहीं ना कहीं एक डर है चिंकी को लेकर, मूर्ति ने चिंतित होते हुए कहा। तो विकास कहने लगा, इस उसकी परेशानी समझकर कि उसके चेहरे को हाथों में थाम कर बोला, मूर्ति, मुझ पर हक तुम्हें बहुत पहले से ही दे दिया था यार, चाहे जो कर सकती हो। और रही चिंकी की बात, अब आप मेरी पत्नी हैं, इसलिए वो चाह कर भी कुछ नहीं कर सकती। तो वे कहने लगे उसके दोस्त, अरे यार, घर में भी आओगे या बाहर खड़े ही सुहागरात मनाओगे? तो विकास कहने लगे, नहीं नहीं अभी। और कहकर विकास माही को गोद में लेकर गाड़ी से नीचे उतरा। तब तक अंजलि ने दुलारी के साथ मिलकर गृह प्रवेश की सारी तैयारी कर ली थी। दोनों एक साथ जाकर दरवाजे पर खड़ी हो गईं और माही नींद में थी, इसलिए रवि ने उसकी गोद से लेकर उसे अंदर सुलाने चला गया।
एक ही दिन में रवि और अंजलि के साथ जो माही बहुत ज़्यादा घुल मिल गई थी। अंजलि के माँ न बनने पर दोनों में एक खालीपन खटक रहा था, किसी नन्हे बच्चे को लेकर, जो माही ने एक ही दिन में पूरा कर दिया था। शादी होने के बाद तक भी विकास ने अभी तक मूर्ति का हाथ पकड़ा हुआ था, जिसे देखकर राजू ने सन्नी से कहा, अरे डॉक्टर साहब, अब तो छोड़ दे मूर्ति का हाथ, उसे रस्म भी करनी है, वह तुझे छोड़कर अब कहीं नहीं जाने वाली। उनकी बात सुनकर विकास ने मूर्ति की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहा, छोड़ने के लिए नहीं पकड़ा है हाथ, और तुम लोगों को रस्म की फिक्र करने की जरूरत नहीं है। तभी वह कहने लगे, क्या बात है विकास बाबू, शादी होते ही तुम्हारे तो तेवर बदल गए, हम लोग तेरी फिक्र में मरे जा रहे हैं और तू कहता है कि फिक्र मत करो। सन्नी ने विकास की कमर पर जो चिकोटी काटते हुए कहा, जिसे सुनकर सबकी हंसी छूट गई। दरवाजे पर चावल के कलश को उड़ेल कर दाहिने पैर से अंदर कदम रखो मूर्ति, और फिर दोनों पैरों को आलते की थाली में रखकर सीधा अंदर आ जाओ मूर्ति, और आप सब कुछ देर जो शांति से खड़े रहो भैया। अंजलि ने जो विकास को धमकाते हुए कहा। उसकी बात सुनकर सब पीछे खिसक गए। मूर्ति ने अंजलि के कहे अनुसार काम किया। विकास भी अब मूर्ति का हाथ नहीं छोड़ा था, जिसे देखकर अंजलि और रवि के चेहरे पर हंसी आ गई थी। तो वह कहने लगा, सही सही जा रहे हो आकाश बेटा, अब मूर्ति को दो दो बच्चों को उंगली पकड़वानी पड़ेगी। रवि ने मजाक के अंदाज में कहा, जिसे विकास ने झेपते हुए उसका हाथ छोड़ना चाहा, लेकिन मूर्ति ने पकड़ और मजबूत बना ली और आंखों ही आंखों में हाथ न छोड़ने का इशारा किया, जिसे महसूस करके विकास ने चेहरे पर जो दिलकश मुस्कान लाते हुए कहा, भैया मुझे भी अब बच्चा ही बनना है, बच्चों को जितना प्यार मिलता है उतना बड़ों को कहाँ मिलता है भैया। उसकी बात सुनकर सब हंसने लगे। थोड़ी देर बाद जो अंगूठी ढूंढने की रस्म के लिए दूध में भरे बर्तन में गुलाब की पंखुड़ियां बिखेर कर दोनों को नजदीक बिठा दिया। उसके चारों तरफ सभी बैठ गए। ओ विकास, आज ना हमारी नाक मत कटवा देना, इस रस्म में अंगूठी तुझे ही ढूंढनी है, वरना पूरी उम्र बीवी का गुलाम बना फिरेगा, सबने एक साथ कहा। तो विकास ने कहा, फिर तो तुम्हारी नाक बहुत पहले ही कट गई यार, क्योंकि मैं तो बहुत पहले से ही मूर्ति का दीवाना बन चुका हूँ। और यह सुनते ही मूर्ति ने भी मुस्कुराते हुए अपनी नजरें झुका ली। अच्छा, तो वह कहने लगा, मैं रिंग दूध में डाल रही हूँ। अंजलि कहने लगी, आप दोनों में से जो पहले मुझे रिंग निकाल कर देगा वही जीतेगा। और दोनों ने एक साथ हाथ दूध भरे बर्तन में डाला। रिंग मूर्ति के हाथ में लग गई, लेकिन उसने जानबूझकर छोड़ दी। लेकिन वह जब विकास के हाथ में लगी तब उसने भी रिंग मूर्ति के लिए छोड़ दी। दोनों इस रस्म के लिए एक दूसरे को जिताना चाह रहे थे, इसलिए उन्हें ज़्यादा समय लगते देख जो सन, राजू ने हंसते हुए कहा, अब एक छोटे से बर्तन में रिंग ढूंढना है, गहने समुद्र में नहीं है जो इतना समय लगा रहे हो। तो सन्नी ने भी कहा, हाँ भाई, भाभी का हाथ पकड़ लिया है या रिंग ढूंढ रहे हो, हंसते हुए कहने लगे। उनकी बात सुनकर मूर्ति ने हड़बड़ाकर रिंग निकालकर कहा, नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, उन्होंने कुछ नहीं किया। उसकी इस नादानी पर विकास के होठों पर मुस्कान आ गई। विकास ने के साथ सब हंसने लगे। मोहिनी ने शर्म से गर्दन झुका ली। अच्छा मोहिनी जी, आप तुम थोड़ा रेस्ट कर लो, फिर रिसेप्शन पार्टी के लिए जाना है, जो अंजलि मूर्ति से कहने लगी। और अंजलि माही को लेकर अपने साथ चली गई, क्योंकि मूर्ति को परेशान ना करे। वह कहने लगी, मूर्ति तुम इसकी चिंता मत करो, रवि उसका बहुत अच्छा ख्याल रख रहे हैं, वो सो गई है। और अंजलि ने मुस्कुराते हुए कहा था। तो अंजलि मूर्ति को लेकर विकास के बेडरूम की तरफ जाने लगी, लेकिन विकास जब उसके पीछे जाने के लिए पलटने लगा तो तीनों ने उसे, दोस्तों ने उसे कसकर पकड़ लिया और कहा, अरे तू कहाँ जा रहा है, अभी फिलहाल तू हमारे साथ चलेगा, इतनी दूर से हम तेरे लिए आए हैं और तू हमारे साथ थोड़ा समय बिताने के बजाय मूर्ति के पीछे जा रहा है। तब विकास कहने लगा, अरे कमीनों, अभी मेरी शादी हो गई है, इसलिए मैं मूर्ति के पास जा सकता हूँ, तुम सब मेरे बेडरूम में जाने के लिए मुझे क्यों रोक रहे हो? हद है यार, मेरे दोस्तों या दुश्मन, जब भी मूर्ति के नज़दीक जाता हूँ तुम अपनी टांग अड़ा देते हो। विकास जो अपना सिर पकड़कर कहने लगा। तो उसके दोस्त बोले, हाँ, क्योंकि आज तू सिर्फ हमारे साथ रहेगा, हम सब ने डिसाइड किया है कि तुम्हारी सुहागरात कल ही सेलिब्रेट होगी, आज तो तू हमारे साथ बैचलर पार्टी सेलिब्रेट करेगा, फिर तो हमारे ग्रुप की only one singer nice person भी कमीना बन जाएगा। सनी की बात सुनकर सब लोग हंसी ठहाके मारने लगे, लेकिन विकास कहने लगा, मैं कपड़े तो चेंज करने जा सकता हूँ। तो वह कहने लगा, विकास ने बहाना बनाते हुए कहा। तो सनी ने आंख मारकर कहा, ओ अब कपड़े भी तुम ही चेंज करोगे? तो वह कहने लगा, अरे नहीं यार, अपने कपड़े चेंज करने की बात कर रहा हूँ मैं, छोड़ो यार, मुझे नहीं करने। विकास जो झुंझला कर अपनी टाई खींचता हुआ बोला। उसे देखकर सब बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी रोक पा रहे थे। कुछ ही देर बाद रिसेप्शन पार्टी होने वाली थी, इसलिए अंजलि मूर्ति को श्रृंगार करने में बिजी हो गई थी। रवि माही के पास जाकर सो गया था। विकास सबसे नजरें बचाकर अपने बेडरूम में आ गया। मूर्ति आईने के पास बैठी थी और अंजलि भाभी उसकी हेयर स्टाइल बना रही थी। कमरे के बाहर दरवाजे पर पहुंचते विकास की नज़र जैसे ही मूर्ति पर पड़ी, बस उसी पर जमकर रह गई। मूर्ति ने रेड कलर की सिल्क साड़ी पहन रखी थी, जिसके पूरे बॉर्डर पर जो बहुत अच्छा वर्क किया हुआ था। यह पसंद विकास की ही थी।
उसने, लेकिन उसने कभी कल्पना भी नहीं की थी इस साड़ी में मूर्ति किसी मासूम सी शहजादी के समान इतनी खूबसूरत लगेगी। उसने हर ज्वेलरी मैचिंग की ही पहन रखी थी। उसे देखकर कोई सोच भी नहीं सकता था यह सड़कों पर भूखे नंगे घूमने वाले बंजारन जाति से है। वैसे ये कहना भी उचित होगा, किसी के पहनावे से उसकी हैसियत और काबिलियत नहीं बता सकते। चेहरे पर दिलकश मुस्कान लिए विकास एकटक मूर्ति को निहारे जा रहा था। तभी अंजलि ने जब विकास को आईने में मूर्ति को निहारते हुए देखा, तब उसने खांसने का नाटक किया, जिससे मूर्ति की नज़र भी आईने में विकास पर पड़ी और चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कान उसके फैल गई। वो बोली, भाभी मैं वो चेंज करने आया था। विकास ने कहा। तो अंजलि कहने लगी, ठीक है, और वह वहाँ से चल दी। तुम चेंज करो रवि, और मैं रवि को जो देख कर आती हूँ। उसके जाते ही विकास ने दरवाज़ा बंद कर लिया और गहरी सांस लेकर मूर्ति की तरफ आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाने लगा और उसने कहा कि जिससे मेरी शादी हुई है वह एक बहुत ही खूबसूरत और मासूम सी शहजादी है। विकास मूर्ति से कहने लगा, मूर्ति आज मैं खुद को बहुत ही भाग्यशाली समझ रहा हूँ। मुझे मेरे बरसों का बिछड़ा हुआ प्यार मिल गया। आज मुझे खुद यकीन नहीं हो रहा है, ऐसे लग रहा है जैसे मैं सपना देख रहा हूँ। मूर्ति भी विकास के साथ बहुत खुश थी। दोस्तों के साथ उन्होंने सारी रस्में जो अदा की और अच्छे से उसका गृह प्रवेश हुआ। मूर्ति और विकास अब दोनों पति पत्नी थे और अब उसके दोस्त और अंजलि भाभी ने भी अपने घर जाने के लिए विदा मांगी, लेकिन माही को देखकर रवि और अंजलि बहुत उदास थे। उन्हें देखकर उनकी आंखों में आंसू आ गए थे। माही भी जो मूर्ति की गोद में चिपकी हुई थी, क्योंकि मूर्ति भी माही को एक माँ की तरह प्यार करती थी। तभी विकास ने हाथ जोड़कर सबको विदा दिया कि तुम मेरे इस खुशी के मौके पर मेरे पास आए, मुझे बड़ी खुशी हुई। तभी रवि की आंखों में आंसू आ गए। रवि की थोड़ा सा उदास देखकर विकास ने पूछा, रवि भैया क्या बात है, आप हमें बताइए, आप इतने उदास क्यों हैं? तो रवि कहने लगा कि विकास तुमसे क्या छुपाना है, अंजलि में कुछ फिजिकली प्रॉब्लम के कारण वह माँ नहीं बन सकती है, इसलिए डॉक्टरों ने मना कर दिया है कि वह ममता के सुख से दूर रहेगी। और यहाँ पर आकर माही के साथ रहकर हमने जो देखा कि ममता क्या होती है, मैंने अंजलि के चेहरे पर बहुत खुशी देखी है। वह माही को किस तरीके से प्यार करती है और मुझे भी माही में एक बहुत ही लगाव हो गया है, इसलिए उससे दूर होते हुए थोड़ा दिल दुख रहा है। विकास ने मूर्ति की तरफ देखा तो मूर्ति जो माही को बिल्कुल अपनी बेटी की तरह प्यार करती थी, उसके लिए उसने बहुत दुख सहन किए थे। तो मूर्ति जो माही से लिपटी हुई थी। माही भी जो अब रवि और अंजलि के साथ भी घुल मिल गई थी। तो अंजलि कहने लगी, मूर्ति, आज तक तुमने अपनी ज़िंदगी में त्याग किए हैं, क्या मैं तुमसे कुछ मांगूं तो क्या तुम एक त्याग और करोगी? मूर्ति कहने लगी, भाभी आप ऐसा क्यों बोलती हैं, आप एक बार कहकर तो देखो। तभी रवि कहने लगा, नहीं अंजलि, देखो ये बात ठीक नहीं है, अगर कोई बात है तो तुम मुझसे कहो, ये बात इस समय कहना ठीक नहीं है। लेकिन अंजलि की आंखों में आंसू आ गए। तभी मूर्ति कहने लगी, नहीं नहीं भैया, भाभी को कहने दो, वो क्या कहना चाहती है। तभी अंजलि कहने लगी, विकास भैया, मूर्ति, मैं माही को अपनाना चाहती हूँ, क्योंकि जिससे मेरी सूनी कोख जो फिर से हरी हो जाएगी, मेरी ममता भी, मुझे भी अपनी ममता लुटाने का मौका मिल जाएगा। देखो विकास भैया, मूर्ति तो माँ बन सकती है और भी संतान हो सकती है, लेकिन हमारी सूखी बगिया में कोई फूल खिल जाएगा। मैं एक बच्चे के लिए बहुत तरस रही हूँ और मैं माही के साथ मुझे इतना लगाव हो गया है, अगर आप मुझे माही को गोद दे दें तो आपकी बड़ी कृपा होगी। मैं माही के लिए हर वो करूँगी जो एक माँ करती है। समय समय पर तुम भी उससे मिलते रहोगे, तुम्हारी भी नज़रों में रहेगी, लेकिन हमारे सूने आंगन में भी वह एक किलकारी गूंज जाएगी। मुझे भी बांझ कहने वाले लोगों का मुंह बंद हो जाएगा, मैं भी अपनी ममता किसी पर लुटा पाऊंगी। आई है सुनकर मूर्ति की आंखों में आंसू आ गए, क्योंकि उसने तो बेचारी ने जिंदगी भर त्याग ही किया था। फिर भी उसने अंजलि के साथ उसका एक विशेष रिश्ता था। उसने माही को अपने सीने से चिपटाया और अंजलि की गोद में उसे दे दिया। यह देखकर उसने अपने मन को बड़ा करड़ा किया था, क्योंकि वह उसे अपनी बेटी की तरह बिल्कुल प्यार करती थी, उसकी हर सुख दुख का ध्यान रखती थी। विकास ने मूर्ति के कंधे पर हाथ रखकर उसे दिलासा दिया और अंजलि और रवि ने हाथ जोड़कर मूर्ति से कहा, मूर्ति तेरा यह एहसान हम जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। तूने इतना त्याग किया है, पहले अंजलि को बचाया और अब उसे माँ बनने का सौभाग्य दिया। हम तेरे एहसानमंद रहेंगे, हम पता नहीं है तुम्हारा एहसान कभी चुका भी पाएंगे या नहीं। और इस तरह से अंजलि और रवि खुशी खुशी विदा हो गए और दोनों विकास और मूर्ति पति पत्नी अपने घर में रह गए। अब दोनों बहुत खुश थे, लेकिन किसी कोने में मूर्ति को माही की आदत पड़ चुकी थी। लेकिन विकास ने उसे समझाया और उनके दिन अब खुशी खुशी बीत रहे थे। और कुछ दिन बाद मूर्ति फिर से प्रेग्नेंट हुई और उसने फिर से एक बहुत ही प्यारी बच्ची को जन्म दिया। उनकी खुशियों में जो उनके भी जो खुशियाँ बढ़ गई थी, उन्होंने भी उसका नाम माही ही रखा, क्योंकि माही को मूर्ति नहीं भुला पा रही थी। लेकिन अब धीरे धीरे अपनी बेटी से के प्यार में वह जो व्यस्त रहने लगी। उधर माही भी धीरे धीरे बड़ी हो रही थी और अंजलि और रवि उसकी बहुत अच्छे से परवरिश कर रहे थे।
अब दोनों परिवार खुश थे। समय निकालकर जब भी समय मिलता ये उनके पास जाते और अंजलि और रवि को जब समय मिलता तो वो माही को लेकर इनके पास आ जाते। इसलिए विकास के अपने सगे रिश्ते तो नहीं थे, जो थे वो उससे बहुत ही जल जले कटे रहते थे। इसलिए विकास अपने सगे रिश्तों से दूर ही रहता था और जो दोस्ती के रिश्ते थे वो आज भी निभाए जा रहे थे। दोस्तों, यह कहानी यहीं पर अब समाप्त होती है, क्योंकि डॉक्टर साहब को उसका प्यार मिल गया और मूर्ति की ज़िंदगी में कितने दुख थे, आखिर उसके भाग्य में सुख लिखा था तो उसे सुख भी मिल गया। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। राधे राधे।